कि अजय को अजय को अजय को अजय को हलो दोस्तों आप लोगों का स्वागत है हमारे विविक मिस्ट्रेटी चैनल पे तो आज हम अपने इस इस्ट्रेटी चैनल में पहला वीडियो डालने चल रहे हैं तो हमारा पहला है लेशन क्लास 11 ख का first lesson है वह भी प्रोज का जिसका नाम है मरसी तो हम जानते हैं मरसी क्या होता है मरसी मतलब दया होता है तो इसके बारे हम पढ़ेंगे तो मरसी एक ऐसा chapter है जिसको बिलियम कें रिज्त दीए जी हींदी विड के जनक कहे जाते हैं। इन्हीं के द्वारा एंगलीस के सभी वर्डों को खो जा गया था। यहीं एक महान विभूत के रूप में जाने जाते हैं। यह इनका प्रोफाल फोटो है। तो इसके बाद आईए हम जानते हैं यह दिया गया है about the poet के बारें दिया गया है कि इनका जन्म कब हुआ था इनके father कौन है इनके mother कौन है तो चलते हैं तो central idea जो सबसे main important चीज होता है वो इसमें दिया गया होता है about the poem करके central idea जो होता है about the poem जिसे आप लोग यहां देख रहे है about the poem दिया गया है यही हमारा central idea होता है हम अपने मन से करके लिखते हैं central idea यह क्या होता है according to the poet यह poet के अंसार बहुत ही अच्छे तरह से मर्मिक धंग से वर्लन किया गया है इसका तो हम इसमें से भी ले करके पूरा explain कर सकत हैं तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी और poet जी ने जो भी लिखा है बहुत ही अच्छा लिखा है इसमें से अगर हम पढ़ेंगे इसमें कुछ word कुछ sentence रखेंगे हमारा central idea बहुत ही अच्छा होगा तो देखते हैं about the poem poem के बारे क्या कहा जाता है दिया गया दिया जो होती है is an inner inner मतलब आंतरिक quality मतलब गुड़ दिया जो होता है of human heart मनुष के हुर्दय का आंतरिक गुड़ होता है यह स्वतंतर रूफ से बहता है यह पानी नहीं एक बहता है मतलब स्वतंतर रूफ से सब के शिर्दय में रहता है दया यह बात यह नहीं है आगे हम पढ़ेंगे इट इस नाट इस्टेंड इट फ्लोस फिरिली या स्वतंत्र रूप से बहता है इट सूथ दिस्टर्ब्ड एंड इक्साइटेड माइंड इट सूथ सूथ मजब क्या होता है सांथ करना इट सूथ यह सांथ करता है दिस्टर्ब्ड इस्टर मतलब इस्टर मतलब परसान एंड इक्साइटेड मतलब उत्तेजित मन को माइंड मन दया जो होता है यह उत्तेजित तथा परशान मन को सांध करता है सूथ मतलब सांध करना उसके बाद it enrichs both the giver and the receiver यह इनरीच मतलब क्या होता है सम्रिद बनाना इनरीच मतलब सम्रिद बनाना यह मतलब दया दयाग बारे मताया जारा मरसी जो होता है यह सम्रिद बना देता है बात दोनों को the giver जो देता है and the receiver और जो लेता है या दोनों क्या करता है समरिद बना देता है It is the most powerful quality of man दया जो है या मनुस्य की most powerful quality है मतलब सबसे आती सक्तिसाली गुड है मनुस्य का It decorates the king better than his crown या decorate मतलब सजाना the king king को better than better मतलब यह comparative degree है better than उसकी पेच्छा में his crown crown मतलब मुकुट दया की भावना जो होती है अर्थात मरसी decorate करती है सजाती है किसको? राजा को better than his crown उसके राज मुकुट से ज़्यादा राजा को सजाती है अर्थात कहने का यह मतलब हुआ कि मरसी जो है decorate करती मरसी जो है राजा को उसके मुकुट से मुकुट की यह पेच्छा ज़्यादा सजाती है ठीक है it wills greater influence that his sceptre and the crown विल्ड मतलब होता है काम में आना या फिर फिर आना ही लाना कुछ भी हम का सकते है it wills अर्थात दया की भावना जो होती है greater influence ज़्यादा प्रभाव साली होती है then the skeptor skeptor मतलब राजा की तलवार and the crown मतलब राजा का मुकुट राज मुकुट यह दया की भावना जो होती है यह राजा के तलवार तथा राजा के मुकुट की अपेच्छा जादा प्रभाव साली होती है it is a divine quality divine मतलब दयवी quality मतलब गुड यह एक दयवी गुड होता है a king become god एक राजा god मतलब भगवान की तरह व्योहार करने लगता है भगवान की तरह न्याय करता है when the tempers justice जब दया के भवाना से मिलकर वह न्याय करता है तब वह क्या करता है एक guard की एक भगवान की तरह न्याय करता है और आप लोग जानते हैं भगवान कभी न्याय नहीं करते हैं उसी प्रकार जब भी कोई राजा होगा अगर वह न्याय करेगा और वह भी मरसी के साथ तो वह क्या करेगा भगवान की तरह न्याय करेगा तो आईए हम चैप्टर पे आते हैं तो देखिए क्या गया गया है the quality of mercy दया का गुड is not strand strand मतलब बाद्ध होता है बल पूरुवक होता है दया का गुड बाद्ध नहीं है अर्थात दया का गुड बल पूरुवक नहीं लाया जाता है it dropped मतलब बूदे as the gentle माने others ran वर्षात from heaven मतलब स्वर्ग इसकी वर्षात जो होती है फिर समझेए यह दया वर्षात की छोटी छोटी बूदों के रूप में स्वर्ग से it dropped as a gentle rain from heaven यह बर्षात की छोटी छोटी बूदों के रूप में स्वर्ग से कहां पर गिरती है आगे देखते हैं स्वर्ग से upon the place beneath धर्थी के धर्थी पर गिरती है अर्थात दया की भावना जो होती है बर्षात की छोटी छोटी बूदों की तरह ठर्थी पर गिरती है और इसके बाद आता है हमारा next line देखते हैं it is twice blessed यह क्या होता है twice मतलब दोहरा blessed मतलब वर्दान धया की भावना जो होती है यह क्या होती है दोहरा वर्दान होती है twice blessed किसके किसके लिए होता है it blessed him यह उनके लिए वर्दान होता है that जो की gifts जो दया को देते हैं and him और उनके लिए that takes जो दया को लेते हैं यह जो यहाँ पर टिस लिखा गया है यह टिस नहीं it is होगा it is यह बहुत पहले लिखा गया था इसलिए it is है पहले हो सकता है चलता हो हमको भी नहीं मालूम लेकिन it is है it is my test in the my test यह सक्तिसालियों से भी ज़्यादा सक्तिसाली होती है कौन दया it is my test in the my test यह सक्तिसालियों से भी ज़्यादा सक्तिसाली होती है अर्था सर्व सक्तिमान होती है it becomes the throne monarch better than his crown becomes मतलब बनाना यह बनाती है throne मतलब उच्पद throne मतलब उच्पद monarch मतलब सासक better than his crown उसके राजमकुट को दया की भावना जो होती है एक सासक को monarch मतलब सासक सासक को उसके उच्पद सासक के उच्पद से ज़्यादा एवं उसके crown मुकुट से ज़्यादा सर्व सक्तिमान बनाती है it becomes the throne monarch better than his crown दया की भावना जो होती है सासक के उच्पद की अपेच्छा या फिर उसके स्वारी फिर से देखेंगे इड़ बिकांस दा थ्रोंड मोनार्च बेटर दैन हिस क्राउन दया की भावना जो होती है उच्पद वाले सासक को उसके क्राउन उसके मुकुट की अपेच्छा ज्यादा सक्तिसाली बना देती है कौन दया इसकेप्टर इसकेप्टर नतलब क्या होता है राजा की तलवार इसकेप्टर राजा की तलवार सोस्द फोर्स आफ टेम्पोरल पावर टेम्पोरल माने सांसारिक सक्तियां राजा की तलवार जो होती है वह राजा के फो स्वार यिए क्लैन चुट गया दि डे टो एव एंड माय जिस्टी ए्टरिब्यूट मतलब गुड़ होता है टुड़ on मतलब भय और माईΡिस्टी मतलब राजस्वी है है हम कर सकते हैं राजसी वैभा साहर का जो गुड़ होता है वह दूसरों के ध्युष्य को दिखाने के लिए और राज सी वयभव दिखाने के लिए होता है राज सी बॉयभव दिखाते हैं राजा और राजा का राजा के अंदर जो ड्रीड माने आतंक और फियर माने भै राजा ये सोचता है दूसरों के हिर्दय में उसका भै रहे और आतंक रहे मजगा लूसरों तो लेकिन मरसी से हटके मरसी से बहुत ही उपर है ये सांसारिक शक्तियों को दिखाने के लिए नहीं बलकि आगे देखिए बैट मर्सी इस इसकेप्टर से लेकिन मर्सी जो है मर्सी मतलब दया दया जो है इस इसकेप्टर अवे राजा के उस सांसारिक सक्तियों को दिखाने वाली तलवार से कहीं ज्यादा उपर होती है दया इन्थ्रोंड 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 मतलब अंतर नहीत इन्थ्रोंड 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 मतलब अंतर नहीत इन्थ्रोंड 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 स्वयम का यह जो दया होता है वह भगवान के स्वयम का गुड़ होता है दया अर्थली पावर डथ देन सो लाइकेस्ट गॉर्ड फिन मर्सी सीजन जस्टिस अर्थली पावर मतलब सांसारी सक्तियां डथ मतलब मिलकर देन सो लाइकेस्ट देथ मतलब दोनों मिलकर सो लाइकेस्ट गोड्स वेन मर्सी सीजन जस्टिस मर्सी मतलब दया होती है सीजन जस्टिस सीजन मतलब सीजन जस्टिस मतलब न्याय करने के लिए लगा गया है सीजन जस्टिस तो देखिए और जब सांसारिक सक्तियां और मरसिदया दोनों एक ही में मिलकर डथ एक में ही मिलकर नयाय करती है तो वह नयाय वह किया गया नयाय भगवान की तरह नयाय होता है अर्थाज़ सांसारिक सक्तियां राजा की वो सांसारिक सक्तियां और मरसिदया की भावना मिलकर नयाय राजा करता है दोनों अगर मिल जा तब अगर राजा नया करता है तो भगवान की तरह नयाय होता है तो इसी के साथ यह चैप्टर स्रमापत होता है थेंक्यू गुडबाई फिर से मिलेंगे अगले वीडियो में तो हमारा अगला चैप्टर होगा यह तो फ़र्ट चैप्टर है अगला चैप्टर देखते हैं त तो अगले चैप्टर में हम मिलते हैं अगला चैप्टर हमारा है दे स्कॉलर इसके बारे में हम कल्चर चा करेंगे फिरहाल आज इतना ही ठैक्यो और हाँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और हाँ तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद और विल आइकन बजाना ना भूले